कहनी की शुरुवात में माफिया बोस फ्रैंक को दिखाते है जो कि 14 साल जेल काटकर फाइनली भारा चुका है जेल में जाने से पहले फ्रैंक का बदमाशी में बहुत बड़ा नाम था लेकिन अब उसकी चौड पूरी तरीके से खत्म हो चुकी है जो धन्दे वो जेल जाने से पहले किया करता था जैसे कि प्रोस्टिटूशन और ड्रग्स वो अब कोलंबियन गैंग और चाइनीज गैंग मिलकर कर रही थी इसी के साथ दगुड सिन्वा पेश करते हैं किंग ओफ नियॉर्क अब कोलंबियन बिजनिसमेन एमिल्यो को दिखाते है जो की प्रोस्टिटूशन का धंदा करता था वो एक फोन भूत में कॉल करने के लिए गया और कुछ लोगों ने वहाँ पर आकर उसे फोन भूत के अंदर भूत बना दिया उन्होंने मरे हुए इमिल्यो को नियूस पेपर दिखाया और बताया कि तेरा बाप फ्रैंक वापिस आ चुका है इसके बाद जिमी नाम का बंदा किंग हीतो से मिलने होटल में जाता है जहाँ पर ड्रग्स के बदले जिमी को पैसे लेने थे लेकिन किंग हीतो पैसे देने के लिए तयार ही नहीं फिर जिमी ने मोका मिलते ही किंग हीतो को डैड हीतो बना दिया और आप लोग समझी गए होंगे कि ऐसा जिमी ने किसके कहने पर किया होगा ओवियसली फ्रैंक के कहने पर जिमी फ्रैंक का अदमी था और उसने फ्रैंक के इशारे पर कोलंबियन बिजनिसमेन और गैंक्स्टर को मार गिराया सब लोग फ्रैंक की वापसी का जशन मना रहे थे और फ्रैंक भी वापिस अपने चेले चपाटों में आके खुश था अब जिमी ने फ्रैंक को बताया कि जल्दी उसकी डैली सियो नाम के मिडल मैन के साथ मीटिंग है फिर फ्रैंक मीटिंग के लिए पहुँच गया वहाँ वो अपने बड़े-बड़े दोस्तों से मिला जिन में लॉयर, जजज और बिजनेसमेन शामिल थे उसने मिडल मैन डैली सियो से कहा कि जल्द से जल्द उसकी मिटिंग कले नाम के माफिया बोस के साथ फिक्स कराई जाए इसके बाद फ्रैंक एक लड़की को लेकर वहाँ से निकल गया फिर डैली सियो कले के पास जाता है और उससे फ्रैंक के साथ मिटिंग करने के लिए कहता है लेकिन कले ने मना कर दिया ये कहते हुए कि मैं नकली गैंक्स्टर्स के साथ मीटिंग नहीं करता जो 14 साल बाद अभी छुट के आये है फ्रैंक के बिजनेस परपोजल को रिजेक्ट करने का तरीका थोड़ा कैजवल था इसके बाद फ्रैंक को दिखाते है जो कि अमेरिकन मैट्रो को दिल्ली मैट्रो बना रहा था तभी वहाँ पर दिल्ली मैट्रो की अंट्यों का रोल निभाने के लिए अंकल आ पहुँचे वे लोग फ्रैंक को अकेला देखकर उसे डराना चाह रहे थे लेकिन वे नहीं जानते कि वे जिसे डरा रहे है उसके तो पहले से ही पैर काप रहे है हाला कि फ्रैंक के पास एक गंती जिसके चलते ये लोग फ्रैंक से जादा फ्रैंक नहीं हो पाए फ्रैंक ने भी ने जादा कुछ नहीं कहा बस नोटों की एक गड़ी पकड़ाते हुए कहा कि कल ताज होटल कमरा नंबर 420 में मुझसे मिलना इसके बाद फ्रैंक कले से मिलने जाता है जिसने उसका बिजनेस परपोजल ठुकरा दिया था फ्रैंक ने उसे कन्वेंस करने की भी कोशिश की लेकिन कले का यही कहना था कि वो छपरियों के साथ बिजनेस नहीं करता इतनी बेज़ दिती मैं तो नसहता फ्रैंक भाई और फ्रैंक भाई ने भी नहीं सही उसने कले और उसके आदमियों को मौत के घहट उतार दिया और फिर उसके पूरे बिजनेस पर अपना कबजा कर लिया जैसा कि उसने कोलम्बियन बिजनेसमेन के साथ किया था इसके बाद फ्रैंक एक मीटिंग में मेर से मिलता है उसने मेर से पूछा कि शहर के हॉस्पिटल को कितनी फंडिंग की जरूरत है तो मेर ने बताया 16 मिलियन डॉलर्स की जो कि अभी गवर्मेंट के बजट से भार थी 16 मिलियन की फंडिंग जोडने का काम फ्रैंक ने अपने सर पड़ ले लिया वो जानता था कि अगर उसने हॉस्पिटल को ठीक करा दिया तो आसपास के सभी लोगों का सपोर्ट उसे मिल जाएगा और फिर गवर्मेंट उसके खिलाफ कुछ नहीं कर पाएगी यहां तक कि वो नेता भी बन सकता है वैसे भी नेता बनने के लिए जो टॉप क्वालिफिकिशन होती है वो उसने पूरी कर रखी थी जेल में रहना यहां पर तीन डिटेक्टिव टॉमी, रॉय और डैनिस भी थे जो फ्रैंक को बड़े फ्रैंक ली अपने साथ भाड़ ले गए दरसल फ्रैंक के आदमी उने एन्री को नाम के बंदे को बहुत मारा था लगभग अधमराई कर दिया क्योंकि एन्री को कोलंबियन ड्रग लॉड के लिए काम करता था और वो पुलिस के साथ मिलकर फ्रैंक के खिलाब गवाई देने वाला था कि उसने ही जेल से निकलने के बाद कोलंबियन गैंक के ड्रग लोर्ड को मारा है इसी बीच डेलिशियो वाउग नाम के चाइनीज गैंक्स्टर से मिलता है उसने फ्रैंक की तरफ से वाउग को बिजनेस प्रपोजल दिया वोंग चाहता था कि उनकी डिलिंग कैश में हो उसके पास 200 मिलियन के बराबर कमाल था वो जानता था कि फ्रैंक इतना कैश नहीं दे पाएगा इसलिए उसने ऐसी शर्त रखी इस पर डेलिशियों ने कहा कि उन्हें याने की फ्रैंक और वोंग को आमने सामने बैटके बात करनी चाहिए इससे अगले दिन जिमी एक रेस्टरेंट में जाता है जहां पर एक बुजूर्ग महिला और उसके पोते को देखकर उसने उन्हें कुछ पैसे दे दिये तब ही वहाँ पर डेटेक्टिव और पुलिस ओफिसर्स पहुँच गे और उन्होंने जिमी को अरेस्ट कर लिया इधर फ्रैंक और चाइनीज गैंक्स्टर वॉंग के बीच में बिजनिस डील चल रही थी वॉंग फ्रैंक के हर प्रस्ताव को ठुकरा रहा था जिसके चलते फ्रैंक का मूँ ठोंगे जैसा बन गया होटल पहुंसते ही उसे जिमी की गिरफतारी के बारे में पता चला और उसने अपनी पूरी जीजान लगा दी जिमी को छुड़ाने में जल्दी पुलिस को जिमी को छोड़ नहीं पड़ा क्योंकि उन पर फ्रैंक की वज़े से मेर का दबाव पड़ रहा था मौके पर तीनों डिटेक्टिव आ जाते हैं और वो इस बात से काफी नाराज थे के जिमी को छोड़ दिया गया फ्रैंक की लोयर ने बताया कि अगर उन्होंने फिर से जिमी को हाथ लगाया तो उन्हें कोट का दर्वाजा खटखटाना पड़ेगा दूसी तरफ चाइना टाउन के अंदर फ्रैंक और उसके आदमियों ने वोंग और छोटी छोटी आखवाले उसके साथियों पर हमला कर दिया फ्रैंक के आदमियों ने वॉंग के आदमियों को मार डाला और वॉंग को बंदी बना लिया जब तक कि उसने अपने सारे सीक्रेट्स रिवील नहीं कर दिये और फिर उन्होंने वॉंग को मार डाला कुछ दिनों बाद फ्रैंक की डोनेशन से हॉस्पिटल फिर से चालू हो गया जिसके चलते फ्रैंक फिर से नियॉर्क सिटी का किंग बन चुगा था ये देखकर डिटेक्टिव डैनिस की बहुत जल रही थी वो सोच रहा था कि हम यह दिन रात काम करके भी कुछ नहीं उखाड पा रहे और ये दो नंबर का काम करके नाम बना रहा है डैनिस ने कहा कि कानून फ्रैंक जैसे लोगों के लिए बना है और अब उसके बास इतना पैसा है कि कानून के तरीके से उसे पकड़ना अल्मोस्ट इंपोसिबल है फिर डैनिस ने एक प्लैन बनाया जो कि कानून की नजरों में तो इलीगल था लेकिन फ्रैंक को पकड़ने का यही सिर्फ एक रास्ता था हाला कि रॉय उसके प्लैन से खुश नहीं था और उसने इसमें पार्टिसिपेट करने से मना कर दिया फिर एक क्लब दिखाते है जहां पर बढ़िया पार्टी चल रही थी फ्रैंक भी यही पर था तब ही डैली सियो अपने साथ एक आदमी को लेकर आया जो कि उसके हिसाब से ड्रग डीलर था उसने फ्रैंक के साथ डील करने कोशिश की लेकिन बात कुछ बनी नहीं तो उसने कहा कि वो अपने बॉस से बात करके एक नया प्रपोजल लेकर आयेगा बाहर जाते ही उसे गार्ड मिला और उसने गार्ड को गोली मार दी इसका मतलब ये कोई ड्रग डीलर नहीं बलकि ये तो डिटेक्टिव है जो कि डैली सियों के साथ मिलकर फ्रैंक को पकड़ने आया है गार्ड के मरते ही वहाँ पर हतियार बन लोग पहुँच गए और उन्होंने कलम में गोली चलाना शुरू कर दिया इस गोली बारी में फ्रैंक बड़ी मुश्किल से जिमी को लेकर निकलता है हलाकि अटेकर्स में से एक उनकी गाड़ी पर लटक गया जिमी ने जब उसका मास्क उतारा तो उसे पता चला कि ये तो डिटेक्टिव है फ्रैंक ने उस डिटेक्टिव को बेरहमी से मार डाला अब अपने साथी की मौत के बाद डिटेक्टिव फ्रैंक और जिमी का पीछा करने लग गए बहुत देर तक कार चेस के बाद फ्रैंक उनसे पीछा चुडाने में कामियाब रहा लेकिन तभी उनकी कार का एक्सिडेंट हो जाता है कार में से जिमी भार निकला और वो टॉमी पर गोलिय चलाने लगा मौका मिलते उसने टॉमी को मार डाला इधर डैंस फ्रैंक को ढून रहा था लेकिन फ्रैंक उसे कहीं नहीं मिला और फिर जब उसने जिमी को टॉमी की हत्या करते हुँ देखा तो उसने तुरंत जिमी के अंदर कई सारी बुलट्स उतार दी इसके बाद हम टॉमी का फ्यूनरल देखते हैं जहां पर डैंस अपने दोस्ट टॉमी को श्रद्धांजली देना आया था वो जल्दी यहां से निकल गया तभी यहां पर एक कार आती है और उसमें था फ्रैंक जो यहां डैंस से जिमी का बदला लेने आया था एक गोली में डैंस की कहानी लिखकर वो यहां से निकल गया वापिस हेडकोर्टर पहुँचकर फ्रैंक डैली शियो से मिलता है जिसे उसके आदमियों ने बंदी बना रखा था डैली शियो ने बताया कि पुलिस ने उसे 50 मिलियन देने का वादा किया था और साथ ही आजादी भी वो भी सिर्फ फ्रैंक की लोकेशन बताने के बदले ये सुनने के बाद फ्रैंक ने अपने आदमियों को डैली शियों को जिन्दा दपनाने का ओडर दे दिया आखिर में रोय जो की तीसरा डिटेक्टिव था वो फ्रैंक से मिलने उसके होटल पहुंसता है फ्रैंक ने उसके सामने सब कुछ कबूल कर लिया कि उसने ही कोलंबियन ड्रग लोर्ड्स को मरवाय था साथी उसके डिटेक्टिव साथियों को भी फिर फ्रैंक ने रोय को कुर्सी से बान दिया हलाकि फ्रैंक के जाते ही रोय ने खुद को छुडा लिया वो फ्रैंक का पीछा करते करते मैट्रो तक पहुँच गया फ्रैंक ने एक पैसेंजर को शील्ड की तरह इस्तमाल किया और फिर बेदर्दी से रोय को गोली मार दी इसके बाद उसने टैक्सी ली यहाँ पर हम देखते हैं कि गोली फ्रैंक को भी लगी थी जब टैक्सी वाले ने उसके हद में बंदूग देखी तो उसने टैक्सी साइड में लगा ली और भार निकल गया पुलिस अब आ चुकी थी लेकिन उन्हें क्या पता कि फ्रैंक तो उनके आने से पहले ही जा चुका है वो भी उपर दोस्तो क्राइम का रास्ता वाके में तेज है इतना तेज कि बंदा टाइम से पहले उपर पहुँच जाता है कभी भी क्राइम के रास्ते को अपनाने से पहले क्राइम पैट्रोल देख लेना पुलिस से बचने की टिप्स मिल जाएगी खेर साफधान रहे, सतर्क रहे वीडियो ची लगी हो तो लाइक करे और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल देन टेक केर बबाए झाल